राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल समृद्धि सेतु में। आप सबके सफल जीवन की कामना करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए, अपने इष्ट को प्रणाम करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, साल की पहली पूर्णिमा यानी कि पौष पूर्णिमा 6 जनवरी को पड़ रही है। ये पूर्णिमा बहुत ही शुभदायक है, बहुत ही शांतिदायक है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करने के साथ साथ पीपल के पेड़ को छूकर हम ऐसी कौन सा एक बात बोलें, ऐसा कौन सा एक काम करें कि हमारी ज़िंदगी की हर तरह की मुसीबतें, हर तरह की परेशानियां जड़ से ख़त्म हो जाएं। दोस्तों, पूर्णिमा तिथि जो होती है वो भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी के साथ साथ चंद्रमा की पूजा करने के लिए होती है। इस दिन चंद्रमा को अर्घ देना अत्यंत शुभ माना जाता है। पूर्णिमा तिथि के दिन चंद्रमा को अर्घ जरूर देना चाहिए। अगर आपके पास चांदी की गिलसिया या चांदी का लोटा हो तो उसमें दूध, उसके साथ साथ थोड़ी सी मिश्री और सफ़ेद चावल डालकर चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए। ऐसा करने से आपका चंद्रमा स्ट्रांग होता है। जब आपका चंद्रमा स्ट्रांग होता है तो आपके बहुत सारे ग्रह अपने आप शांत हो जाते हैं और उसके साथ आपकी ज़िंदगी में सुख, शांति और समृद्धि आती है। आपको यश और कीर्ति मिलती है और आपकी ज़िंदगी में शीतलता रहती है, आपकी ज़िंदगी में पीस रहता है, आपकी ज़िंदगी में शांति होती है। वहीं अगर चंद्रमा उल्टा प्रभाव डालता है तो उससे इंसान को गुस्सा आता है और जिसकी वजह से मन बहुत ज़्यादा अशांत रहता है। तो पूर्णिमा तिथि पे चंद्रमा को अर्घ ज़रूर दें। इसके साथ साथ अगर आपके घर में किसी के साथ भी आपके संबंध जो हैं वो खराब हैं, पत्नी के साथ, माँ के साथ, बहन के साथ या आपस में पिता के साथ या पति पत्नी के संबंध अच्छे नहीं हैं, तो पूर्णिमा तिथि इन संबंधों को सुधारने के लिए एक बहुत ही शुभ तिथि मानी गई है, जिससे कि आपके संबंधों में शीतलता आती है, शांति आती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको पूर्णिमा तिथि वाले दिन यानी कि 6 जनवरी वाले दिन जिसके साथ भी आपके संबंध खराब हैं या बार बार कलेश होता रहता है या आपके मन में उसके लिए बुरे विचार आते हैं, आपको उसको एक चांदी की चीज़ भेंट देनी है। चांदी की चीज़ आप अपने अनुसार कुछ भी दे सकते हैं, एक छोटा सा छल्ला दे सकते हैं, छोटा सा टुकड़ा चांदी का सिक्का, कुछ भी जो आपसे बन पड़े आप वो दे सकते हैं। ऐसा करने से आपका आ, आपका जो संबंध है वो अच्छा होता है, उसमें मिठास आती है। इसके साथ साथ पूर्णिमा तिथि वाले दिन चावलों का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। पूर्णिमा तिथि वाले दिन ऐसी मान्यता है किसी पवित्र जल नदी कुंड में स्नान करना चाहिए, लेकिन अगर आप ऐसा ना कर सकें तो आप अपने घर में ही पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपको पुण्य की प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ दान दक्षिणा जरूर करनी चाहिए पूर्णिमा तिथि वाले दिन। ऐसा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी तो प्रसन्न होते ही हैं, साथ साथ आपका चंद्रमा भी स्ट्रांग होता है।
इसके अलावा आपको क्या करना है पूर्णिमा वाले दिन, जिससे कि आपकी हर तरह की मुसीबतों का अंत हो जाए और आपकी मनोकामना की पूर्ति हो जाए। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको एक छोटा सा तांबे का लोटा या लुटिया ले लेना है। तांबे की लुटिया बहुत ही आसानी से किसी भी पूजा स्टोर में मिल जाती है। तो आपको एक छोटी सी तांबे की लुटिया ले लेनी है और उसके बाद आपको उसको पूरा ऊपर तक शक्कर से भर लेना है। भूरे रंग की शक्कर होती है जो कि बहुत ही आसानी से किसी भी किराना स्टोर पे आपको मिल जाएगी। तो वो आपको ले लेनी है और उसे भर लेना है लोटे में, पूरा ऊपर तक आपको भर लेना है। और उसके बाद आपको अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के सामने प्रार्थना करनी है कि आपकी ज़िंदगी में जो भी मुसीबतें हैं, जो परेशानियां हैं, आपके घर में बीमारी है, कलेश है, बिजनेस नहीं चल रहा है, घर में शांति नहीं है, शादी नहीं हो रही है बच्चों की, या बच्चों की पढ़ाई में समस्या है, जो भी आपकी ज़िंदगी में समस्याएं हैं वो उन समस्याओं को या जो आपकी मनोकामना है जो आप पूर्ण करना चाहते हैं उन मनोकामना को आपको उस लोटिया को लिए हुए हाथ में बोलना है। और उसके बाद उस लोटे को ले जाकर आपको पीपल के पेड़ के जड़ के पास रख देना है और उसके बाद पीपल के पेड़ को के जड़ को प्रणाम करते हुए, हाथ जोड़ते हुए, अपने पितरों को, भगवान विष्णु माता लक्ष्मी को याद करते हुए आपको अपनी समस्याओं को फिर से बोलना है, जैसे कि आपने घर में बोला था। और उसके बाद दोनों हाथों से अपने पितरों को प्रणाम करते हुए, पीपल के पेड़ को प्रणाम करते हुए आपको अपने घर वापस लौटाना है। बस इतना सा आपको पूर्णिमा तिथि वाले दिन करना है और आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी से हर तरह के कलेश, हर तरह के कष्ट जो हैं वो दूर हो जाएंगे। आपकी हर तरह की जो मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण हो जाएंगी। दोस्तों, यकीन मानिए ये पूर्णिमा का महा उपाय है। अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी से हर तरह के कलेश दूर हो जाते हैं, आपकी ज़िंदगी से हर तरह की परेशानियां जो हैं वो मिट जाती हैं। तो इस पूर्णिमा इस उपाय को ज़रूर करके देखें, आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में किस तरह के और कितने बदलाव आते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।